हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज हम लोग यूट्यूब में आज हम फर्स्ट आपका Mock Test ले रहे हैं। हम आपको बोलेंगे कि Mock Test कैसे हम कंडक्ट करने वाले हैं। आप पहले वीडियो को पॉज कीजिए और वीडियो को पॉज करने के बाद आप एक काम कीजिए, 1 से लेके 25 तक आप लिखिए, जैसे सीरियल में नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, ऐसे क्वेश्चन नंबर अप टू 25 तक आप लिखिए। नंबरिंग बस क्वेश्चन नंबर 25 तक आप नंबरिंग करके रखिए। फिर उसके बाद हम आपको क्वेश्चन आपको दिखाएंगे, स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा, अभी दिखने लगेगा, मतलब जैसे फर्स्ट पेज अभी दिख रहा है। क्वेश्चन जब आपका सामने डिस्प्ले होगा, आप उस टाइम पे आप अपना आंसर शीट में, जैसे कि मान लीजिए वन का, 1 का डी, तो आप 1 के अगेंस्ट में आप ऑप्शन डी लिखिए। फिर उसके बाद हम आपको आंसर बताएंगे, उसके बाद आप अपना आंसर क्रॉस चेक कीजिए, अगर राइट है तो राइट कीजिए, अगर रॉन्ग है तो रॉन्ग कीजिए। तो हम 25 क्वेश्चंस का सेट ले रहे हैं और जब हम हमको आंसर हम आपको बोलेंगे तो आंसर के टाइम पे हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी प्रोवाइड कराएंगे कि वो क्वेश्चंस को याद कैसे रखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। I wish you all the very best. और आपका, आपका मतलब Mock Test के बाद आंसर क्रॉस चेक करने के बाद आप हमें बोलेंगे कि आपका आंसर कितना आ रहा है, कितना क्वेश्चंस करेक्ट हो रहा है। मैं ये वाला Mock Test में ईच क्वेश्चंस में मैं आपको 15 सेकंड्स टाइम दूंगा। मैं अभी ये टाइमर लगा रहा हूँ। मैं अभी आपको ईच क्वेश्चंस करने में आपको 15 सेकंड टाइम मिलेगा। 15 सेकंड में आपको आंसर करना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा पहला question. The Assam government has recently signed MOU with which country for skilling states youth? Assam government ने कौन से कंट्री के साथ M O U, M O U sign किया स्टेट का स्किल डेवलपमेंट को एनहांस करने के लिए, बढ़ाने के लिए? Answer is your A, Singapore. Next हम अगला क्वेश्चन में जा रहे हैं। Question number 2, क्वेश्चन नंबर टू में देखिए आप, क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है the Nameri national park is located in which district of Assam. Assam का कौन से लोकेशन में नामेरी नेशनल पार्क है आपका? Answer is your B, Sonitpur. जैसे मैं आपको ये वाला शॉर्ट ट्रिक प्रोवाइड करा रहा हूँ, अगर ये वाला क्वेश्चन मैं कैसे याद किया, आप मान लीजिए कोई एक गाना बज रहा है, एक बहुत एक फेमस गाना है, मैं तो इतना अच्छा नहीं हूँ गाने में, लेकिन फिर भी सोना कितना सोना है एक गाना है हीरो नंबर वन का, तो कोई एक पार्क में जाके ये गाना शूट हो रहा है, तो सोना कितना सोना है ये वाला गाना कहाँ पे शूट हो रहा है, कोई एक पार्क में, नामेरी नेशनल पार्क में ये वाला। तो सोना से सोनितपुर, सोनी तो सोनितपुर, आप ऐसे याद रख सकते हैं। फिर हम अगला क्वेश्चन ले रहे हैं आपका question number three, the Assam government will observe rhino day on which date to generate public awareness on protection of one horned rhino. Rhino day Assam में कब सेलिब्रेट किया जाता है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Answer is your September 22। यह DHS का अभी ये वाला एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। अब इसका वैल्यू कैसे याद रखेंगे देखिए, जैसे कि मान लीजिए राइनो को हमें सेव करना है, ठीक है सर, तो आर के बाद कौन सा आता है, एस। तो राइनो, अगर वर्ड राइनो स्टार्ट हो रहा है मेरा आर से, आर के बाद हमारा आएगा एस, तो सितंबर में होगा। आप 22 कैसे याद रखेंगे, 22 ऐसे याद मैंने किया, राइनो के बाद एच आई एन ओ, तो कितना वर्ड है हमारा, 4 वर्ड है। आर का वैल्यू होता है 18, जैसे A one B two C three, ऐसे आर का वैल्यू हो गया हमारा 18, और आर के बाद हमारा 4 वर्ड है, तो 18 प्लस 4 तो 22। नेक्स्ट हम अगला क्वेश्चन ले रहे हैं, question number 4। Question number 4 में आपको बोल रहा है which Assam district has launched plants for plastic campaign.
Which Assam district has launched plans for plastic campaign? मतलब प्लांट्स का प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए, जैसे कि प्लास्टिक बैग है उसको हटाने के लिए कौन सा यूज़ हो रहा है हमारा, ये पेपर का जो बैग यूज़ हो रहा है इसी कैंपेन में आता है। Your answer is your C, Bongaigaon. इसका कोई इतना अच्छा शॉर्ट ट्रिक नहीं बन रहा है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप हमें शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं। Which schedule of the Constitution deals with the administration of the tribal areas in the four northeastern state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram? एक स्पेशल शेड्यूल बनाया गया था जो ट्राइबल को मॉनिटर किया जा रहा था और स्पेशल एम्फासाइज दे रहा, मतलब देने के लिए सेंट्रल में कॉन्स्टिट्यूशनल शेड्यूल बनाया गया था for Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Your question is, वो शेड्यूल आपका कौन सा है? Answer is your sixth schedule. आप याद कैसे करेंगे? नॉर्थ ईस्ट में छः स्टेट होता है, टोटल है आपका सात स्टेट, लेकिन बाद में सिक्किम को ऐड, ऐड किया गया था। पहले था हमारा सिक्स, तो पहले जब बना था तो सिक्स स्टेट को प्रेफरेंस दिया गया था, तो बाद में जो ऐड हुआ वो उसको ऐड नहीं किया गया, तो पहले जो पुराना था उसी को लेके बनाया, तो that is your sixth schedule. हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं। Next question is your Gibbon wildlife sanctuary located at. Gibbon wildlife sanctuary कहाँ पे है? Answer is your Jorhat. मैंने कैसे याद किया देखिए, मैंने ऐसे याद किया था गिबन वाइल्ड लाइफ जी जे, नाम सुना सुना सा लग रहा है, मतलब दोनों वर्ड काफ़ी फेमिलियर है, जी जे। तो मैंने ऐसे याद किया था कि मैं अपना नाम से Jahirul, J for Jahirul, Jahirul good, तो गुड जी से गुड, तो ऐसे कुछ बना के याद किया था जो आप यूज़ कर सकते हैं। हम अगला वाला क्वेश्चन ले रहे हैं।
Next question is your which is also known as Manchester of Assam. बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको पता भी है। Answer is your Sualkuchi. Answer is your Sualkuchi. फिर हम आगे बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में बोल रहा है, sorry question number eight, which city of Assam has the largest dry fish market in Asia. ये तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आप सबको ये आंसर पता भी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर है Jagiroad. Answer is your Jagiroad. फिर क्वेश्चन नंबर नाइन ले रहे हम, सॉरी फिर क्वेश्चन नंबर नाइन ले रहे। नाइन में क्या बोल रहा है देखिए, नाइन में बोल रहा है total number of parliamentary constituency in Assam. Assam में आपका पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी कितना है आपको बताना है। Answer is your fourteen. देखिए सात होता है आपका, सात होता है आपका राज्यसभा में और फोर्टीन होता है आपका लोकसभा में, जस्ट डायरेक्ट डबल होता है। तो आपको ये याद करना है, Rajya Sabha is your seven and Lok Sabha is your fourteen. Seven कैसे याद करेंगे, सेवन स्टेट। फिर हम आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है Namghosa was written by, Namghosa was written by, answer is your Madhavdev. Answer is your Madhavdev. फिर न-, इसका कोई इतना अच्छा शॉर्टिंग नहीं बन रहा है। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number eleven, which wildlife sanctuary of Assam boast golden langur. ये मोस्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये इस बार DHS में क्वेश्चन पूछा गया है। गोल्डन लंगूर कहाँ पे पाया जाता है? Answer is your Chakrashila. तो हमने ऐसे याद किया, golden langur a type of animal, यह चक्कर खा खा के मतलब घूम घूम के मतलब चलता है, तो चक्रशिला। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। Question number twelve, the highest concentration of forest in the state of Assam occurs in. सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट असम में कहाँ पाया जाता है?
Answer is your Dima Hasao. Answer is your Dima Hasao. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे हम। The treaty of Yandabo Yandabo was signed between East India Company and with whom? Treaty of Yandabo कौन, कौन दोनों के बीच में हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी और किन के बीच हुआ था? Answer is your king of Burma. अगर वीडियो अगर ज़्यादा फास्ट हो रहा है तो आप पॉज कर करके आप आंसर कर सकते हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 14, which of the following district of Assam has been declared as first tobacco free district? Tobacco होगा, सी एच ओ आई नहीं होगा। कौन से डिस्ट्रिक्ट को first tobacco free district declare किया गया था आसाम में? Answer is your Jorhat. इसका शॉर्ट ट्रिक क्या होगा देखिए, टोबैको अगर फ्री डिस्ट्रिक्ट बनाना है तो ऑब्वियसली काफ़ी ज़ोर से काम करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा कैंपेनिंग करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। तो उस हिसाब से हमने ब-, ब-, बोला कि जोर जोर से, मतलब जो हम लोग बोलते हैं ना, मतलब काफ़ी स्पीडी में, काफ़ी तेज़ में काम हो रहा है, बहुत बहुत ज़ोरों से काम चल रहा है, तो उस हिसाब से। फिर हम अगला क्वेश्चन ले रहे हैं। During which Ahom king's reign the battle of Saraighat was ended with a decisive win over Mughal? जब बैटल ऑफ सरायघाट हो रहा था तो अहोम किंग कौन से, कौन अहोम किंग थे? Answer is your Udayaditya Singha. ये तो बहुत अच्छा शॉर्ट ट्रिक है। जैसे कि मान लीजिए कि मैंने ऐसे शॉर्ट ट्रिक बनाया था, सरायघाट का मतलब बैटल विन होने के बाद मतलब सन उदय हुआ था, मतलब स-, सरायघाट का लड़ाई बैटल जीतने के बाद मतलब सरायघाट में सन उदय हुआ था, तो उस हिसाब से उदयादित्य सिंहा। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 16, which Ahom king, which Ahom king is also known as Bamuni Konwar? Bamuni Konwar किन्हें बोला जाता है?
Answer is your Sudangphaa. तो मैंने ऐसे याद किया था जैसे कि कोई एक बामोनी है जो मेरा भाई लगता है, तो हम उनको दादा बुलाते हैं और दादा का शॉर्ट फॉर्म होता है दा, तो बामोनी दा सुदांगफा। ये जो भी जो वर्ड होगा ना, सु सु ये सब कॉमन रहेगा, बट दा टू हु से यही सब में डिफरेंस आता है। तो बामोनी को अपना भाई बना लीजिए, बड़ा भाई बना लीजिए। एक क्वेश्चन याद हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई बनाने से। अगला क्वेश्चन में जा रहे हैं, Who had conferred Gopinath Bordoloi as the Lokpriya? हम बोलते हैं लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई। क्वेश्चन है लोकप्रिय कौन नाम दिए थे? Answer is your Jairam Das. Jairam Das ने गोपीनाथ को लोकप्रिय नाम दिया था। हमने ऐसे याद किया था जैसे कि जो लोग लोक में, लोगों में बहुत प्रिय होते हैं उनका जय जय होता है। अगर लोगों में अगर वो प्रिय है तो हम क्या करेंगे, जय जय करेंगे। तो जयराम दास हो गया। फिर हम आगे बढ़ेंगे। In which of the district Jonbeel Mela was held every year, is held every year होगा। जॉनबिल मेला हर साल कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? Answer is your Morigaon. Answer is your Morigaon. Next आगे बढ़ेंगे। Which is also known as the Kalaguru of Assam? Kalaguru of Assam किन्हें बोला जाता है? Answer is your Prabhati Prasad Barua. तो हमने ऐसे याद किया जैसे मान लीजिए कोई प्रवास में रहता है, मतलब कोई दूसरे देश में रहता है, तो मैं मान लीजिए मेरा कोई एक भाई है तो वो दूसरे देश में रह रहा था, तो काफ़ी काला पड़ गया, काफ़ी पीला पड़ गया बाहर रहते रहते, तो प्रभाती, हम लोग अतिथि प्रभाती बोलते हैं ना, तो काला पड़ गया तो काला गुरु ऑफ आसाम हो गए प्रभाती। फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अब इंग्लिश स्टार्ट होगा। ये वाला DHS कल जो एग्ज़ाम हुआ उसका हम कुछ क्वेश्चंस लिए। आप देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन में रिपीट होता है, हर डिपार्टमेंटल एग्जाम में रिपीट होता है। What is the opposite gender of cob? Cob का ऑपोजिट जेंडर क्या है? ये बस आपको एक बार देखना है। Answer is your pen. Next question, Which one, which one is the highest peak in Assam? Assam में हाईएस्ट पीक कौन सा है आपको बताना है। Answer is your Lake Peak. Next question, deficiency of vitamin A causes, आप सबको पता है नाइट ब्लाइंडनेस। नेक्स्ट अगला question, what is the past tense of lie? Lie का पास्ट टेंस क्या होगा? लाई का पास्ट टेंस होता है सर ले, लेड नहीं होता है। ये कल का क्वेश्चन है, बहुत लोगों ने गलत किया। लेड नहीं होता है, ले होता है। और ऐसा टाइप क्वेश्चन जानबूझ के पूछा जाता है ताकि क्वेश्चंस स्टूडेंट गलत करे। फिर हम आगे बढ़ेंगे। What is the opposite gender of cob? Cob का अपोजिट जेंडर क्या है आपको बताना है। कॉब का अपोजिट जेंडर हो गया पेन, ये आपको याद करना है। नेक्स्ट हम लास्ट क्वेश्चन ले रहे हैं आज का। Question is your Hari and I dash old school friends. Hari and I dash old school friends. आपका आंसर हो जाएगा are. Hari and I are old school friends. तो फ्रेंड्स ये था हमारा 25 क्वेश्चंस। आपको बताना है कि आउट ऑफ 25 आपको कितना मिल रहा है, ये आप अपने यहाँ पे आप बोलेंगे comment सेक्शन में। और आप हमारा ये वाला फर्स्ट यूट्यूब का लेक्चर था, मतलब Mock Test के ऊपर, और रेगुलर क्लास तो हमारा DHS का और Assam recruit, ASSAM DIRECT RECRUITMENT का क्रैश कोर्स चल रहा है। ये वाला कैसे लगा आप हमें बोलिए, और अगर आप एंजॉय कर रहे हैं, आपको अच्छा लगा, और अगर आपका फीडबैक अच्छा लगा तो हम कोशिश करेंगे ऐसे और भी Mock Test लाने के लिए। आप Mock Test ज़रूर दीजिए, इससे आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा होगा। आप गलत करेंगे उसी से ही सीखेंगे, और Mock Test से ही आप, आपका प्रिपरेशन और ज़्यादा बेटर रहेगा। आज के लिए इतना ही, and thank you so much for watching this video. Thank you, take care, good bye.